जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ काली माता के सच्चे भगत होते हैं ऐसे लोग जो मैं बताऊंगी इस वीडियो में, जिनके अंदर ये गुण होते हैं तो वो ही होते हैं माता काली के सच्चे भगत। और सच्चे भगत हमेशा माता काली की सेवा, पूजा पाठ, आराधना हमेशा करते रहते हैं सच्चे मन से। तो सच्चे भगत वो ही व्यक्ति होते हैं जिनके अंदर साक्षात माता काली विराजमान होती है। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो अगर आप लोग भी माता काली के सच्चे भगत हो तो आप लोगों के अंदर स्वयं ये गुण अपने आप आने लगते हैं। यानी कि जब माता काली आपके शरीर में विराजमान हो जाती है और आप एक सच्चे और अच्छे भगत बन जाते हो, वो भगत नहीं जिसके ऊपर सवारी आती है, मैं उस भगत की बात कर रही हूँ जो भक्ति करते हैं, ठीक है। जो वो भगत होते हैं वो तो ऑलरेडी भगत बन चुके होते हैं, क्योंकि उनके ऊपर सवारी आती है, लोगों का भला करते हैं, बीमार व्यक्ति को ठीक करते हैं। अभी मैं फ़िलहाल बात कर रही हूँ जो बिना गुरुमुख हैं उन लोगों की। अगर उनकी पूजा पाठ सच्ची होगी, सेवा सच्ची होगी और वो भगत माता काली के सच्चे होंगे तो उनके अंदर अपने आप ही खुद ब खुद माता काली ये बदलाव लाती है कि वो अपने शरीर में हमेशा ये चीज़ महसूस करते हैं कि उनके शरीर में माता काली साक्षात विराजमान रहती है। और जब माता काली आप लोगों के शरीर में विराजमान रहती है तो आपके अंदर खुद ब खुद आप एक सच्चे भगत बन जाते हो। तो आपके अंदर खुद माता काली ये गुण आप लोगों के अंदर पैदा करती है जो मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहला गुण ये होता है कि अगर आपने देवी माँ काली की पूजा उठाई है, सेवा उठाई है, किसी ने बताई है तो करी हो, या फिर खुद से ही कहीं से देख के करी हो, कैसे भी आप लोगों ने पूजा पाठ देख कर करी हो, ठीक है, या फिर खुद माँ ने आपको बताया हो सपने में तब से आपने शुरू की हो, जैसे भी आप लोगों ने पूजा पाठ करी है तो आप अपनी पूजा पाठ को कंटिन्यू नियम तौर पर हमेशा करते आ रहे हैं। वो होते हैं सच्चे भगत, क्योंकि जो सेवा होती है वो नियम टेम की होती है, बिना नियम टेम के कोई भी सेवा नहीं होती। और सेवा हमेशा इंसान को उसके समय पे करनी चाहिए। यानी कि अगर आपने कोई समय बांध रखा है जिस समय आप फ्री रहते हो, चाहे वो सुबह आठ का हो या फिर नौ बजे हो या फिर शाम को छः बजे का हो, सात का हो, साढ़े सात का हो, जो समय आपने पहले से ही ऑलरेडी बांध रखा है उसी समय पे आप लोगों को माता काली की पूजा पाठ करनी चाहिए, तभी जाकर आप लोग एक सच्चे भगत बन पाते हो।
और दूसरी बात ये होती है कि जब आप लोगों के अंदर सच्चाई आती है तो हमेशा आप लोग सच का साथ देते हो। यानी कि अगर आपके सामने कोई व्यक्ति गलत कर रहा है और कोई व्यक्ति सही कर रहा है तो आप हमेशा सच्चाई का साथ दोगे, यानी कि सही का साथ दोगे। कभी भी आप जीवन में गलत का साथ नहीं दोगे। अगर आप सच्चे भगत हो तो हमेशा सच्चाई पर चलोगे। और ये भी बात होती है कि जब आप एक अच्छे भगत बन जाते हो माता काली के, तो आप हमेशा जन कल्याण करते हो, तो कभी भी जीवन में किसी को ठगते नहीं हो, यानी कि किसी से पैसा नहीं मांगते हो कि भाई जैसे मान लो यहाँ पर आपके पास हुआ दस हज़ार का किसी का काम, आपने किसी को ठीक कर दिया और आप उससे तीस हज़ार का सवाल कर रहे हो, तो ये जो चीज़ होती है बहुत गलत चीज़ होती है। इसका दंड आप लोगों को यहीं भरना होता है और कहीं नहीं भरना होता। खुद ब खुद किसी भी रूप में आकर भगवान आपसे इस चीज़ का दंड भरवाता है। तो आप लोगों को कभी भी जीवन में ये गलती नहीं करनी है। जब आप एक भगत बनोगे माता काली के, हमेशा जो व्यक्ति गरीब है उसका तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, और जो बिल्कुल ही गरीब है उसका आपको हल्के में भी काम करना है, क्योंकि भक्तों पे बहुत तरीके होते हैं कि किस तरीके से किसका काम करना है, किस तरीके से किसका करना है, समझ रहे हो। तो ये चीज़ें आप लोग हमेशा ध्यान रखना, आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। अगर आप भूलोगे इन बातों को तो आप लोग कभी भी जीवन में एक सच्चे भगत माता काली के नहीं बन सकते। हमेशा माता काली का सच्चा भगत वो ही होता है जो इन चीज़ों का पालन करता है, जो मैंने आपको बताई हैं। और कुछ ये भी बात है, जब आप भगत बन जाते हो तो आपके अंदर बिल्कुल भी अहंकार नहीं आना चाहिए। आप एक मामूली इंसान की तरह रहें, जैसे आम आदमी होता है एक, वैसे ही आप लोगों को रहना चाहिए। कभी भी अपने अंदर गुरूर नहीं करना चाहिए कि भाई मैं एक भगत हूँ, मैं ऐसा कर दूँ, मैं वैसा कर दूँ। ये शब्द कभी भी जीवन में आपको अपनी जुबान से नहीं निकालना चाहिए। यदि आप निकालोगे तो आपकी जो शक्तियाँ हैं वो खुद ब खुद आपसे दूर होने लगेगी, फिर आप एक अच्छे भगत कभी भी नहीं बन पाओगे। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आप सभी को अच्छे से समझाया है कि हमेशा सच्चे भगत में ये गुण होते हैं जो मैंने आपको बताए हैं, और क्या आपको नहीं करना चाहिए वो भी बताया है। और अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करे। जय माता की।